इनकी मान वह प्रकॉर चुपचे हो जाओ रो मत रो मत गम जोई में कुछ पारहा हूं हे जूत जोई कमजोर कमजोर समझेंगे लोग कुछे कि बेटा होके मैं कुछ करनी पा रहा हूं चुप हो जाओ कि यह थोड़ा सा कठीन है कितना भी ताकतवर व्यक्ति क्यों नहूं लेकिन दुख दुख सब के लिए होता है इमोशन होते हैं वो सब चीजे मेरे परिवार में आज तकलीफ हुई मैंने बता अधिक जीकों की भाई मेरे बड़ी बहन जो है उनके देवर जो 34 साल के थे आज सुबर साड़े तीन बजे सबस तीन बजे उनकी डैथ हो गई परिवार के लोग चाते ते मैं जाओं मैं मगर मेरे पास जम्यदारी है कि भाई अगर मैं ये समय छोड़के उदर जाओंगा तो पगले पांस साल जो होगा उसके लिए कहीं न कहीं मैं भी अपने आपको दोस मेरे आज भी याद है मेरी दो बड़ी रेलिया थी और अचानक से मुझे एक सुसाइड नोट सोशल मीडिया मिला जिसमें लिखा था कि भाई चंशेकर आके मेरा अंतिम संस्कार करें और मुझे नियाएं दिलाएं मैंने चार दिन लड़ाई भी लड़ी लेकिन यहां की सरकार इतनी निकम्य है इतनी निष्टूर है इतनी ताना साही है कि उन्होंने धोका देने के लाबा कुछ दिया नहीं मैं तो अपने लोगों से कहूँगा बहुत जिम्मेदारी से बहुत जिम्मेदारी से कहूँगा अगर आपने वोट की चोटनी कही नहीं तो उनको लगेगा कि आप लोग गुलाम से जादा कुछ हो नहीं सच बता रहा हूँ उनको लगेगा इनका कितना ही सोशन कर लो ये गुलाम है और गुलाम कभी अधिकारों के लड़ाईने लड़ते मैं तो बहुत जिम्मेदार से कहूंगा जहां भी जिस छेतर में भी चाहे वो भाजबा का नेता हो या कॉंग्रस का नेता हो जिन्होंने भी गरीबों का सोशन किया उसको विधान सभा में जाने मत देना चाहे कुछ हो जाए चाहे कुछ हो जाए चाहे कुछ भी हो जाए उसको विदान समय में घुशने मत देना और जो आपके बीच का वेक्ति जो लड़ रहा है जिसने आपके एक दिन भी मदद कियो उसकी मदद करना कि वो ताकतवर हो जाए क्योंकि जब देखो राइदिक सकता बहुत ताकतवर चीज़े आप निर्दोस हो आ आप दोसियों आपको बचा देगी आपके जगा आपने अपराद के आपको बचा किसी और को बेदे गरीब के बेटे को बहुत समस्था है बड़े पेपर लीग होते हैं यहां बसों में बैठके